आज की किलास में हम टाइम एंड डिस्टेंस के पार्ट 4 को कवर अब करेंगे कोश्चन नमБर 31 से स्टार्ट करेंगे इससे पहले कि सभी कोश्चन हम पार्ट 1, 2, 3 पर श्रेंद और 3 में कर चुके हैं तो स्वागत है आपका इक्जामिनेशन 27 में बहुत ही धम्माकेदार सौट ट्रिक्स से questions को हल करेंगे तो वीडियो में सुरू से लेके end तक बने रहे अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को subscribe कर दें तो चलिए questions पर चलते हैं ये रहा पहला question एक कार कुछ दूरी 4 से 1 वटे 2 घंटे में तैय कर सकती है यदि इसकी गती 5 किलो मेटर पती घंटा बढ़ा दी जाए तो वह दूरी तैय करने में आदा घंटा कम लगेगा कार की धीमी गती कितनी है तो देखिए questions को समझते हैं तो देखिए दोस्तो कार जो है पहले किसी दूरी को 4 से 1 वटे 2 जाने कि 4.5 घंटे में तैय करती थी यदि उसकी स्पीड जो 5 किलो मेटर पती घंटा बढ़ा देते हैं तो वह दूरी तैय करने में आदा घंटा कम लेती है पहले 4.5 घंटा लेती थी 4 से 1 वटे 2.5 घंटा लेती थी अब 4 घंटा लेगी तो कम लेगी तो कार की धीमी गती कितनी है तो धीमी गती कितनी यानि कि यानि कि अगर वो स्पीड नहीं बढ़ाता है जैसे 5 किलो मेटर पती घंटा स्पीड बढ़ा रहा है अगर नहीं बढ़ाता है तो कार की चाल क्या रहती है ग्याद करना हमें तो हल करते हैं इसे तो देखे दोस्तों कार की पहले गती किती है कित्ता समय ले रही है किसी दूरी को तै करने में साड़े चार घंटे ले रही है चार सही एक बटे दो घंटे ले रही है फिर वो आदा घंटा इस्पीड बढ़ाने पर आदा घंटा कम लेती है पाच लेगी तो यह हो गया T1 यह हो गया T2 तो देखिए T1 और T2 का रेस्च ! और अनुपाद निकाल लेते हैं तो देखिए हहां पर क्या जाएगा यह चार साई एक बटे दो तो चार साई एक बटे दो को देखिए क्या लिखनें चार दूनी आठ चार दूनी आठ धन एक नव नव बटे दो लिख सकते हैं तो टी वन की वेल्यू कित्ती हो गई नव बटे दो हो गई और टी टू की वेल्यू कित्ती है चार है तो देखिए दो का गुड़ा इधर 4 के साथ हो जाएगा तो क्या हो जाएगा 9 अनुपात 8 हो जाएगा तो देखिए तो T1 और T2 का रेसो कित्ता निकल के आगा है T1 अनुपात T2 ये निकल के आगा है 9 अनुपात 8 तो देखिए 9 और 8 इस किते का डिप्रेंस है एक का डिप्रेंस है यह एक का डिप्रेंस पाच के बढ़ाबर है क्योंकि देखिए उफ पहले साड़े चार घंटे में तै कर रहा था किसी दूरी को फिर पाच कीलो मीटर प्रती घंटा की स्पीट बढ़ा रहा है तो आदा घंटा कम लग रहा है उसे पहले से जाने कि एक का डिप्रेंस कित्ते के बराबर होगा पाच के बराबर होगा तो नव कित्ते के बराबर होगा नव गुडित पाच कर देंगे यह हो जाएगा पैंतालिस और आठ कित्ते के बराबर होगा आठ गुरा पाच कर देते हैं तो यह आजाएगा चालिस तो देखिए अब यह स्पीड जादा है और यह स्पीड कम है तो हमें बोल रहा है कम धीमी कार की धीमी गती किती है किती होगी 40 km प्रति घंटा 40 km प्रति घंटा option number B आ जाएगा अगले question पर चलते हैं देखिए question है एक किसान 61 km की दूरी 9 घंटे में तै करता है वहां आंसिक रूप से 4 km प्रति घंटा की दर से पैदल तता 9 km प्रति घंटा की दर से साइकिल द्वारत तै करता है पैदल तै की गई दूरी कितनी है तो देखिए किसान 61 km की दूरी है पूरी जो 9 घंटे में तै करता है पूरी दूरी को 9 घंटे में तै करता है और वो बोल रहा है वह आंसिक रूप से 4 km पती घंटा की दर से जाने कि 4 km पती घंटा की दर से पैदल पैदल करता है और 9 km पती घंटा की दर से साइकल द्वारा तै करता है पैदल ताई की गई दूरी कितनी ये गयात करना है पैदल ताई की गई दूरी कितनी ये गयात करना है हल करते हैं इसे बहुत अच्छा कोश्चन है तो देखिए दोस्तों इक किसान जो है टोटल दूरी कितनी है किलो मीटर दूरी है 61 किलो मीटर और वो कितने घंटे में पताई कर रहा है उसे नौ घंटे में तै कर रहा है तो देखिए 62 किलो मिटर 9 घंटे में तय करता है और फिर बोल रहा है 4 किलो मिटर प्रति घंटे की दर से पैदल तो देखी वो 4 किलो मिटर पैदल जो है 4 किलो मिटर प्रति घंटे की चाल से चलता है और साइकल से 9 किलो मिटर प्रति घंटे की चाल से चलता है नव किलोमेटर प्रति घंटा की चाल से चलता है साइकल से तो देखिए पैदल चाल की चार किलोमेटर प्रति घंटा की चाल से चलता है कुछ समय के लिए मान लिजिए कि वो पूरी दूरी पैदल तै करता है नव घंटे में तो कित्ती तै कर लेगा किती दूरी तै कर लेगा 9 का गुड़ा कर देते हैं 4 से कितना आ जाएगा दोस्तो 36 आ जाएगा और साइकल से अब मालीजिए 9 किलो मीटर प्रती घंटा की चाल से साइकल से पूरी दूरी तै करता है 9 घंटे में तो कितनी तै करेगा बूरी साइकल से 9 गुड़ीध नाव कर देते हैं तो यह आ गया 81 यह देखी दोस्तों यह वास्तुविक दूरी नहीं है वास्तुविक दूरी नहीं है वास्तुविक दूरी तो 61 किलोमीटर प्रति गंटा 61 किलोमीटर दिया है हमें तो देखी दूरी किती दिये 61 किलोमीटर दिये दूरी 61 किलोमीटर दिए तो देखिए हमें टाइम निकालना है टाइम निकालने के लिए क्या करेंगे 61 61 में से 36 को घटा दिजी 61 में से 36 को घटा दिजी तो देखिए बड़ी रासी में से छोटी रासी को घटा देते हैं तो कित्ता बचेगा 25 बचेगा 61 में से 36 जाएगा उसी प्रकार 81 में से 61 घटा देते हैं बड़ा 81 है छोटा 61 है तो बड़ी रासी है छोटी रासी घटा देते हैं तो देखिए कितना बचेगा 20 बचेगा तो इसे हम सरल कर लेते हैं पाचो के 20 और पाचाम 25 यानि कि वो 61 किलोमीटर की दूरी चार घंटे में पूरा करेगा और पैदल वो चार घंटे में पूरी करेगा और साइकल से पाच घंटे में पूरी करेगा हमसे बोला है कि साइकल दोर ताइक करने पैदल ताइक की गई दूरी कितनी है हमसे क्या पोच्छा है कोश्चन है पैदल ताई की गई दूरी किती है पैदल किते की स्पीड से ताई करता है और चार की स्पीड से करता है तो देखिए चार की स्पीड से किते टाई में करता है चार गंटे में करता है तो किते किलोमेटर करेगा चार चोके 16 16 km दूरी तय करेगा पैदल 4 की स्पीट से 4 घंटे में 16 km दूरी तय करेगा पैदल आप्शन नमबर भी आ जाएगा आगले क्रोस्चन पर चलिए 54 km प्रति घंटा के वेक को मीटर से मीटर प्रति सेकंड में बदलने पर प्राप्त होता है 54 km प्रति घंटा को मीटर पर सेकंड में चेंज करना है बहुत ही आसान है तो देखी दोस्तों मैंने फर्स्ट पारट में बताया था km से मीटर पर सेकंड में जाना है km प्रति घंटा से मीटर पर सेकंड में जाना है यहीं कि बड़ी रासी से छोटी रासी में जाना है तो किता पाच बटे अठरा का गुड़ा करते हैं और बड़ी रासी छोटी रासी से बड़ी रासी में जाना होता है तो इसी का उल्टा अठरा बटे पाच का गुड़ा करते हैं वो कैसे तो देखिए जैसे हमें किलो मीटर प्रती घंटा को बोल रहा है मीटर पर सेकेंड में चेंज करो बोल रहा है तो देखिए एक किलो मीटर में किते होते हैं एक हजार मीटर होते हैं और एक घंटे में 36 सेकेंड होते हैं 0 से 0 कड गए 2 पंचे 10 2 एकम और 2 आटे 16 प्रति गंटा में चेंज करना है तो इसी का उल्टा अठ्रा बटे पाच का उड़ा करेंगे कि तो देखिए हमें क्या बोल रहा है चब्वन किलो मीटर प्रति गंटा को मीटर पर सेकेंड वे यानि कि बड़ी रासी से छोटी रासी में जाना है पाच बटे अठ्रा को गुड़ा करेंगे तो यदि कि अठ्रा से चववन तीन बार कट गया और ये पाच तिया पंदरा पंदरा मीटर पर सेकेंड आप्सन नमबर सी आजाएगा अगले कुश्चन पर चलते हैं यदि किसी सवारी गाड़ी की चाल अपनी सामाने चाल से 10 किलो मीटर पती घंटा बढ़ा दी जाए तो वहां 360 किलो मीटर की दूरी तै करने में 3 घंटे कम समय लेगी गाड़ी की सामाने गती कितनी है तो देखी दोस्तो तो देखी दोस्तो यदि सवारी गाड़ी की चाल अपनी सामाने चाल सामाने चाल यानिकि चाल तो हमें दी नहीं है बस सामाने चाल बोल दिया है तो चाल को स्प कर दिया है तो वहां कर दिया है तो वहां 360 किलोमिटर की दूरी ताइक करने में 3 घंटे कम समय लेती है लेगा 360 किलोमिटर तो पहले सामाने चाल था था सामाने चाल से चलती है तो वह 360 घंटे में ताइक कर लेती दूरी अगर अब सामाने चाल से 10 किलोमेटर प्रती घंटा बढ़ा देते हैं तो वो 360 किलोमेटर की दूरी ताय करने में तीन घंटे का कम समय लेगी तीन घंटे कम समय लेती है तो गाड़ी की सामानी करती कितनी है यह ग्याद करना है तो हल करते हैं देखिए तो देखिए दूस्तों टोटल दूरी किती दिए हमें टोटल दूरी दिए 360 किलो मिटर तो देखिए 360 किलो मिटर सामाने चाल बोल रहा है सामाने चाल बोल रहा है सामाने चाल यानिकी हम इसे स्पीट को S माल लेते हैं सामाने स्पीट तो S मान लेते हैं इसे फिर देखिए बाद में क्या बोल रहा है वो 10 km स्पीट को स्पीट को 10 km प्रती घंटा स्पीट को 10 km प्रती घंटा बड़ा दिये जाए तो बड़ा दिया जाए तो 3 घंटे दूरी तही करने में 3 घंटे समय कम लगता है तो देखिए स्पीट जो है 10 घंटे बड़ा देता है तो 360 km की दूरी तो कितने घंटे अधिक लगते हैं तै करने में 360 km की दूरी तै करने में 3 घंटे समय कम लगता है तो अब देखिए ये T1 हो गया ये T2 हो गया दो कंडिशन दीए यहां पर देखिए समझीए अच्छे से तो देखिए टाइम बराबर क्या होता है टाइम बराबर होता है डिस्टेंस अपान स्पीड तो देखिए दूरी हमें तो दिए टोटल दूरी 360 km दिए सामान ने चाल बोल रहा है चाल याने की हमें दिया नहीं है S मान लिए स्पीड को हमने फिर बोल रहा है 10 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल बढ़ाने पर तो स्पीड पहले S थी अब S प्लस 10 हो गई तो दूरी तो 360 km दिए तो इसे ताइक करने में वो 3 घंटे कम समय ले रहा है 3 घंटे का समय कम ले रहा है तो देखिए इसे हम option से हल करेंगे book की method से बहुत लंबा होगा इसलिए option से हल करेंगे तो देखिए अगर मैं option से S की value 25 लेता हूँ तो देखिए क्या होता है 360 बटे S का मान 25 रख देते है minus 360 बटे S का मान 25 धन 10 तो देखिए अब इसे काट देते है देखिए दोस्तों इसे 25 से काटने पर value जो है दसमलों में आएगी दसमलों में आएगी और देखिए ये तो पूर्णांख है पूर्णांख है यानि कि हमें तीन आना चाहिए left hand side बराबर right hand side LHS बराबर RHS आना चाहिए जो कि नहीं आएगा तो option number ये तो आई नहीं सकता किसी condition में तो अब हम 30 लेते हैं S की value 30 लेंगे तो देखिए ये देखिए S का मान 30 ले रख देते हैं 30 धन 10 तो देखिए हल करते हैं इसे 300 बटे 30 रिन सुर्णी ये 360 है 360 बटे 30 धन 10 30 धन 10 कित्ता हो जाएगा दोस्तों 40 हो जाएगा देखिए 0 से 0 कड़ गया 3 एकम 3 3 दूनी 6 किते बार कड़ गया 12 बार कड़ गया यहाँ पर देखिए 0 से 0 कड़ गया 4 आटे 32 4 नाम 36 9 बार कड़ गया 12 में से 9 गटाए बराबर में 3 चल रहा है दोस्तों बराबर में यह देखिए वाला 3 चल रहा है तो 12 में से 9 गटाएंगे कित्ता बचेगा 3 बचेगा तो यह देखिए LHS बराबर RHS तो दोनों वेल्यू बराबर आ रही है तो आप्सन नमबर भी इसका आंसर हो जाएगा नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका एक्जामिनेशन 27 में आज की क्लास में हम टाइम एंड डिस्टेंस के पार्ट थर्ड को कवर अप करेंगे बहुत ही सांदर तरीके से क्वेस्चन को हल करेंगे तो वीडियो में सुरू से लेके एंड तक बने रहे हैं अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सस्क्राइब कर दें तो चली क्वेस्चन पर चलते हैं 21 नमर से हल करेंगे इस से पहले के सभी क्वेस्चन को हम हल कर चुके हैं तो देखिए क्वेस्चन है 6000 किलोमीटर की एक उडान में एक वायूयान को मोसम खराब होने के करण अपनी औसद गती 400 किलोमीटर पति घंटा कम करनी पड़ी तथा उसके उडान के समय में 30 मिनट की वरद्धी हो गई उडान का मुल समय कितना था ये ग्याद करना है में तो देखिए जो कुल दूरी किती है 600 किलोमीटर की दूरी तै करना था मोसम खराब होने के करण वो अपनी गती 400 किलोमीटर पति घंटा कम कर देता है तो उसके जो उडान है उसमें 30 मिनट की वरद्धी हो जाती है तो उडान का मुल समय क्या है ये ग्याद करना है यान कि कितने समय उडान भरना था वायूयान को ये ग्याद करना है हमें तो हल करते हैं इसे तो देखिए दोस्तों क्वेस्चन में क्या दिया है 6 किलोमीटर की एक उडान में यानकी कुल दूरी किती हो गए 6 किलोमीटर दूरी किती डिस्टेंस किती हो जाएगी 6000 किलोमीटर तो देखिए दोस्तों दूरी तो है 6000 किलो मिटर आ गई दूरी फिर बोल रहा है मोसम खराब होने के करण अपनी अउस्सद गती 400 किलो मिटर पति घंटा कम करनी पड़ी तथा उसके उडान के समय जो पहले का उडान का समय था उससे 30 मिनट की रद्धी होती जो पहले वाला समय था उसे हम X मान लेते क्योंकि समय दिया नहीं है तो X मान लेते तो देखिए दूरी हो गई 6000 किलो मिटर उडान का समय कितना मान लिए? X मान लिए फिर बोल रहा है मोसम खराब होने के करण उडान के समय में एक आदे घंटे की यानि कि 30 मिनट की वरद्धी हो जाती है तो उडान का मुल समय कितना है देखिए तो दोडिकि मोसम खराब होने के पहले वा 6000 क्यलो मिटर X गंटे की 4 से चल रहा था एक किलो मिटर उनिकी x घंटे में पौंच रहा था तो देखिए मोसम खराब होने पर वह 400 क्यलो मिटर की प्रति घंटा कमी करती है गती में तो चीज़ 6,000 किलो मीटर किते समय में पार करेगा उसको बोल रहा है तीस मिनट की वरद्दी होती है मोसम खराब होने के कारण वहां अपनी गती कम करता है तो उडान के समय में पहले तो उडान का समय एक्स था अब उडान के समय से 30 मिनट की वरद्दी इसमें एक्स में 30 मिनट की वरद्दी तो एक्स धंद क्या जाएगा 30 मिनट तो देखिए 30 मिनट को घंटे में कनवर्ड करेंगे क्या आजाएगा एक बटे दो आजाएगा तो हम लिख देते हैं एक बटे दो एक बटे दो आजाएगा तो वहाँ अपनी गती को कित्ता कम कर रहा है 400 किलोमीटर पति घंटा कम कर रहा है तो देखिए इसे हम option से हल करते हैं option से हम x की value एक बटे दो, एक सही एक बटे दो लेते हैं, एक सही एक बटे दो, तो यह देखिए, एक सही एक बटे दो, तो दो, एक हम दो और एक तीन, तीन बटे दो हो जाएगा यह, एक का मान तीन बटे दो रख देते हैं, तो देखिए, 6000 X की value किती है 3 बटे 2 रीण 6000 X की value 3 बटे 2 धन 1 बटे 2 तो देखिए ये जो है 2 2 उपर चल जाएगा तो ये जगा 6000 गुडी 2 बटे 3 बटे में 3 माइनस इसके बराबर में 400 है 6000 ये देखिए दोनों का LCM लेंगे 3 बटे 2 धन 1 बटे 2 इनका LCM 2 आ गया 3 और 1 कहता हो गया 4 और ये 2 उपर चल जाएगा तो ये 6000 गुडी 2 बटे 4 आ जाएगा तो देखिए काट देते हैं 3 दूनी 6 ये तो ये कित्ते बार कड़ गया 2000 बार कड़ गया देखिए 2 दूनी 4 दो ये कम दो दो दूनी दो ती अच्छाए कित्ते बार कड़ गया 3000 बार कड़ गया देखिए कित्ता हो गया 2000 गुडी दो यह गया 4000 और ये कित्ता हो गया 3000 आ गया और ये देखिए बराबर में 400 चल रहा है 400 बराबर 400 तो देखिए घटा देते हैं इसे तो क्या आजाएगा 1000 बचे गया बराबर 400 तो ये देखिए क्या 1400 के बराबर है नहीं है तो अप्सन नमबर A इसका आंसर नहीं हो सकता अब हम अप्सन नमबर B को लेंगे X की वैलू क्या रखेंगे 220 एक बटे दो तो दो दुनी चार और 550 बटे दो आजाएगी इसकी वैलू इसे हल करेंगे तो हल करते हैं इसे देखिए तो देखिए अप्सन नमबर B को लेते हैं 220 एक बटे दो 2-2-4 धन 1-5, 5-2, x बड़ाभर किता जाएगा 5 बटे 2, तो देखिए एकस की जग़ा 5 बटे 2 रख देते हैं, यहां पर भी x की जग़ा 5 बटे 2 रख देते हैं, 5 बटे 2, धन 1 बटे 2, हल करते हैं इंसे, तो देखिए ये दो उपर चल जाएगा 6000 गुडित दो बटे में क्या आ जाएगा पाच आ जाएगा फिर माइनस 6000 बटे ये देखिए पाच बटे दो धन एक बटे दो इलसेम किता आ गए दोनों का दो आ गया और पाच और एक किता आ गए 6 ये दो उपर चल जाएगा तो इधर गुडे में 2 आ जाएगा बटे में क्या बचेगा 6 बचेगा तो देखिए ये आ गया बराबर 400 चल रहा है ये देखिए 400 तो देखिए पाच से किता बड़ कटेगा पाच से कम पाच, पाच दूनी 10 और ये 2 0, 1200 बड़ कट जाता है और यहां पर देखिए 6 से 6 कम 6, 1000 बड़ कट जाएगा तो क्या बच गया 1200 गुडी 2 किता होगा 2400, 2400 रिन 1000 गुडी 2, 2000 बच गया बड़ाबर में 400 चल रहा है तो देखिए 2400 में से 2000 चलेगा किता बचा 400 बड़ाबर 400 तो यानि कि option number B दोनों value बड़ाबर आ रही है तो option number B इसका answer होगा option number B answer होगा 2 साई 1 बटे 2 उडान का मूल समय 2 साई 1 बटे 2 घंटे होगा अगले question पर चलते हैं station पर रुकने के समय को समीलित करने पर किसी रेलगाडी की चाल 28 किलोमीटर प्रति घंटा है जबकि station पर रुकने के समय को हटा कर उसकी चाल 42 किलोमीटर प्रति घंटा है कितने समय प्रति घंटा की अउसत चाल से रेलगाडी station पर रुकी तो देखिए station को रुकने के समय को सम्मिलित करकर रेल गाड़ी के चाल किती है 28 किलो मिटर और वो इस्टेशन पर नहीं रुखती तो उसकी चाल किती है 42 किलो मिटर तो कितने समय प्रति घंटा की और सथ से रेल गाड़ी इस्टेशन पर रुखी है ये ग्यात करना है में तो हल करते हैं इसे देखी तो देखिए जब रेल गाड़ी इस्टेसान पर रुखती है तो उसकी चाल कित्ती होती है उसकी चाल होती है 28 किलोमेटर प्रति घंटा 28 किलोमेटर प्रति घंटा और वो बीना रुके चलती है तो उसकी चाल कित्ती होती है घंटा की यानि कि कितने समय प्रती घंटा की अवसाद से रेल गाड़ी स्टेशन पर रुकी यह ग्याद करना है हमें तो यानि कि टाइम ग्याद करना है चाल बराबर क्या होता है इस्पीड बराबर होता है डिस्टेंस अपन टाइम तो टाइम बराबर क्या हो जाएगा distance upon speed आजाएगा तो हल कर लेते हैं इसे देखिए तो देखिए time बराबर क्या हो गया distance upon speed यह देखिए speed दिये दोनो यह speed है हम उस speed को लेंगे जिसमें train रुकती नहीं 42 वाली speed में train रुकती नहीं यह रुक कर चलती 28 वाली speed में तो हम speed में 42 को लेंगे distance किती रेंगे 14 ले लेंगे तो देखिए तो क्या आगई distance upon 14 आगई और speed क्या आगई 42 आगई देखिए 14 एकम 14 14 दुनियाट 14 तिया 42 किता आगई 1 बटे 3 यह जो 1 बटे 3 है यह मिनट में इसे घंटे में convert करने के लिए क्लिए क्लिए करेंगे तो इस घंटे में 1 बटे 3 जो है घंटे में तो इसे मिनट में convert करने क्लिए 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 करेंगे 60 से गुड़ा करेंगे देखिए 3 दूनिय च्छा है और यह 0 किता हो गए 20 मिनट तो क्या आ जाएगा सब 20 मिनट की ओफसर से रेल गाड़ी स्टेशन पर रूखी ओप्सन नमबर कौन सा जाएगा ओप्सन नमबर डी आ जाएगा ओप्सन नमबर डी आ जाएगा इसका अगले कोश्चन पर चलते हैं देखिए एक जीब एक कार का पिछा कर रही है जो जीब से 5 किलो मिटर आगे है एक जीब कार का पिछा कर रही है जो जीब से 5 किलो मिटर आगे है उनकी चाल क्रमसा 90 किलो मिटर प्रतिगंटा तथा 75 किलो मिटर प्रतिगंटा है जीब कार को कितने समय के बाद पकड़ लेगी तो देखिए यहाँ पे जीब जो है कार का पीछा कर रही है जीब जो है कार का पीछा कर रही है जो जीब से जीब से कार किते किलोमेटर की दूरी पाच किलोमेटर की दूरी पाच किलोमेटर दूर आगे है जीब से पाच किलोमेटर आगे है तो देखिए उनकी चाल जीब की चाल 90 किलो मीटर प्रति घंटा और कार की चाल 75 किलो मीटर प्रति घंटा है तो हमें क्या ग्याद करना है जीब कार को किते समय में पकड़ लेगी ये ग्याद करना है तो हल करते हैं इसे देखिए तो देखिए जो Jeep है उसकी speed किती है 90 km प्रति घंटा 90 km प्रति घंटा और car की speed किती है 75 km प्रति घंटा 75 km प्रति घंटा तो देखिए मैंने यहाँ पर घटाया क्यों क्योंकि दोनों सापे एक दूसरे का पिछा कर रही है यानि कि सापे एक ही दिशा में चल रही है और सापेक्च चालो को घटाया जाता है इसलिए यहाँ पर घटाया है मैंने सापेक्च चालो को घटाया जाता है अगर ये एक दूसरे की विप्री दिसा में चलती तो इन्हें जोडा जाता तो देखिए नब्बे और 75 के बिच गेब कित्ते का बन रहा है 15 का बन रहा है 15 किलो मीटर प्रति घंटा का और देखिए जो है कार जो है जीब जो है जीब कार से 5 किलो मीटर आगे है जीब जो है जीब से कार 5 किलो मीटर आगे है तो दूरी कित्ती आ गई डिस्टेंस पाच किलो मीटर हो गई डिस्टेंस डिस्टेंस हो गई पाच किलो मीटर तो देखिए हमें क्या दिया है देखिए हमें दूरी दिये दूरी पता है हमें और चाल भी पता है तो किस बात की कमी है समाई की कमी है तो समाई बराबर होता है दूरी बटे चाल time बराबर होता है distance upon speed तो देखिए distance किती है 5 km की और speed किती है 15 km प्रति घंटा तो क्या आ गया पाच एक बटे 3 एक बटे 3 घंटा इसे अब चुकी ए घंटे में ये हावर में इसे मिनाट में करने के लिए 60 का गुड़ा कर देते हैं देखिए तीन दूरी चाहे 20 आ गया तो जो है जीब जो है कार को किते मिनट में पकड़ लेगी 20 मिनट में पकड़ लेगी option नमबर B अगले question पर चलते हैं देखिए कार A ने 448 km की दूरी 8 घंटे में ताई की तथा कार B ने 9 घंटे में कार A से 110 km अधिक दूरी ताई की कार A से 110 km अधिक दूरी ताई की और कार A कार B की गती कानुपात है क्रमसह तो देखिए कार A जो है 448 km की दूरी 8 घंटे में ताई कर रही है और कार B जो है 9 घंटे में कार A से 110 km दूरी अधिक दूरी ताई कर रही है तो देखिए 9 घंटे में कित्ती दूरी ताई अधिक कर रही है A से 110 km A कित्ती ताई कर रहा है 448 A से 110 km अधिक कित्ते हो जाएगा ये दोनों को जोड़ देंगे तो यह हो जाएका पाससो अंठाउन किलोमीटर दूरी तए कर रहे है तो कार A और B की गति का अनुपात क्या है ये ग्यात करना है हमें कार A और B की गति का अनुपात क्या है ये ग्यात करन हल करते हैं इसे देखिए तो देखिए कार A जो है चारसो औरतारीस किलो मिटर ये चारसो औरतारीस किलो मिटर कि दूरी डिस्टेंस क्या हो गई 448 किलो मीटर कि दूरी आठ घंटे में टाइम किता हो गई आठ घंटे में तरह कर रही है तो देखिए हमें दूरी दिये टाइम दिया है तो कमी किस बात किये कमी है speed की तो speed बराबर क्या होता है चाल बराबर होता है दूरी बटे समय तो देखिए बराबर क्या आजाएगा speed निकाल लेंगे अपन speed क्या निकाल लेंगे 4 बराबर क्या होता है दूरी बटे समय तो 448 बटे 8 time क्या है 8 है यह देखिए 8 से कित्ते बार कर जाता है 440 यह 56 बार कर जाता है अब देखिए आगे कार बी कार बी 9 गंटे में ए से 110 किलोमेटर दीख यानि कि इससे ए से 110 किलोमेटर दीख 110 जोड़ देते हैं देखिए इससे 110 किलोमेटर कित्ता आ जाता है यह आ जाएगा 508 किलोमेटर बी 9 गंटे में 508 किलोमेटर दुरी तरह करेगा तो टाइम कित्ता जाएगा 9 घंटे आ जाएगा तो देखिए यहाँ पर भी दूरी दिये हैं हमें दूरी 588 किलोमीटर टाइम 9 दिया है तो कमी किस बात की स्पीट किये तो स्पीट निकाल लेते हैं यहाँ से भी तो देखिए स्पीट कैसे निकालेंगे 588 बटे 9 कर देते हैं यह 9 से कित्ते बार कट रहा है 62 बार कट रहा है देखिए यहाँ पर यह जो है यह कित्ती स्पीड निकल गई 56 निकल गई और B की कित्ती निकल गई 62 निकल गई 56 और B की निकल गई 62 तो इनका रेसो क्या निकल जाएगा यह अनुपाद भी कितना निकल जाएगा यह अनुपाद भी निकल जाएगा 62 अनुपाद 56 यह इधर चल जाएगा यह इधर आ जाएगा तो इस देखिए 62 को 2 से काट लेते हैं 4 2 3 6 2 1 2 अनुपाद यह देखिए फिर 2 से काट रहा है 56 को काट लेते हैं दो दूनी चार और दो आठे 16 कितना आ गए रहे सो 28 अनुपाद 31 अनुपाद 28 option number 1 option number 1 आएगा अगले question पर चलते हैं देखिए एक railguardi तता एक car की गती का अनुपाद क्रमसा 16 अनुपाद 15 एक box एक bus 480 km की दूरी 8 घंटे में तै करती है bus की गती railguardi की गती की 3-6 उताई है 6 घंटे में car कितनी दूरी तै करेगी तो यहाँ पर देखिए question को समझते है एक railguardi एक car की गती का अनुपाद railguardi की railguardi की गती किती हो जाएगी 16 और car की गती किती हो जाएगी 15 आ जाएगी फिर बोल रहा है एक bus एक bus जो 480 किलोमेटर की दूरी 8 घंटे में तै करती है bus की गती जो bus की जो गती है railguardi की गती का बराबर railguardi की गती का किता है 3-4 ताई 3 बटे 4 भाग है तो 6 घंटे में car कितनी दूरी तै करेगी यह ग्याद करना है कार 6 गंटे में कितनी दूर टेकर हल करते हैं इसे देखिए तो देखिए क्वेश्चन में एक रेल गाड़ी तता एक कार की गतिक अनुपात किता दिया है क्या दिया है अनुपात 16 अनुपात 16 अनुपात 15 दिया है बस और कार की कार की गतिका रेसो तो देखिए बस और कार्ट का रेसो किता है 16 अनुपात 15 16 अनुपात 15 है तो देखिए फिर आगे बोल रहा है क्वेश्चन में एक बस 480 किलोमेटर दूरी आठ घंटे में तै करती है तो देखिए दूरी कितनी तै कर रही है 480 किलोमेटर की और टाइम किता है आठ घंटे तो देखिए दूरी है टाइम है कमी किस बात किये इस्पीट किये और 4 बराबर होता है दूरी बटे समय तो देख लिए जिदे 480 बटे आठ कर दिदिए तो देखिए आठ चिंग 48 और ये 0 इस्पीट कितनी लिगए 60 किलोमेटर प्रति घंटा 60 किलोमेटर प्रति घंटा तो देखिए फिर आगे क्या बोल रहा है बस की गती बस की गती रेल गाड़ी की गती की 3 चोथा ही है तो बस की गती किती देखिए बस की गती रेल गाड़ी की गती की 3 चोथा ही है तो बस की गती किती ही यहाँ, 60 है, यह देखिए 60 निकाले हमने स्पीड बस की, 60 हो गई, अब रेल गाड़ी के देखिए, यह इसका पक्चानता होके इधर जाएगा, तो यह कित्ता हो जाएगा, चार बटे तीन हो जाएगा, चार उपर चल जाएगा, तीन नीचे चल जाएगा, तो देखिए, यह हो जाएगा, 60 गुडित, चार बटे तीन, तो देखिए, तीन दूनी च्छा है, 20 बार कड़ गया, तो देखिए, अब क्या बच्छा है, 20 गुडित, चार कर दी जी, कित्ता आजाएगा, 80 आजाएगा, रेल की स्पिट कित्ती निकल गई, 80 निकल गई, रेल की स्पिट, 80 निकल गई, तो देखिए, तो हमें बोल रहा है कि, कार बस की जो है, गती, तो देखिए यहाँ पर हमें रेल की गति कित्ती निकल गई 80 km प्रति घंटा निकल गई इस्पीड लेकिन एक्ट्विक गति कित्ती दिये में 16 km प्रति घंटा दिये यह देखिए रेल की तो देखिए यहां पर तो एक कितले के बराबर होगा पाच के बराबर होगा यह भी होगा पाच के बराबर जब यह वाली वेल्यू पाच के बराबर है एक की वेल्यू पाच के बराबर है तो पंदरा के वेल्यू कितनी होगी तो देखिए पंदरा गुडित पाच कर देंगे किता आ जाएगा 75 आ जाएगा तो देखिए बस की कार की स्पीट कितनी निकल गई 75 किलोमीटर यान प्रती घंटा एक घंटे में 75 किलोमीटर तै करेगी तो हमें बोल रहा है क्वेश्चन में तो कार 6 घंटे में कार कितनी दूरी तै करेगी एक घंटे में 75 तो 6 घंटे में कितनी 75 गुड़ा 6 कर देंगे तो देखिए 75 गुड़ा 6 तो कितना आजाता यह यह आजाएगा 450 450 किलोमीटर दूरी तै करेगी बस कार 6 गंटे में 450 किलोमीटर दूरी तै करेगी option number A आजाएगा आगले question पर चलते हैं दोस्तों अभी तक आपने वीडियो को like नहीं किया तो like कर दीजिए तो देखिए question क्या दिया है एक car जीब और टेक्टर की गती एक car जीब और टेक्टर की गती का नुपात 3 नुपात 5 नुपात 2 है जीब की गती टेक्टर की गती की 250 परतीसत है तो जो 12 गंटे में 360 किलोमीटर दूरी ताइ करता है यहां ताइ करता है बोलता है यानि कि टेक्टर की टेक्टर के लिए होगा कार था था जीब की मिलकर औसवत गती कितनी है तो देखी क्वेश्टन को समझते है कार, जीब और टेक्टर, तीनो की गतियों का अनुपाद किता दिया है, तीन अनुपाद पाच अनुपाद दो, कार जीब की गति, टेक्टर की गति की 250 प्रतिसत है, तो देखिये, जीब की गति किती है, पाच है, और टेक्टर की गति दो है, तो 250 यहने कि धाई गुना है इस प्रज़ को नहीं करना है करताostate आगे दिखी जो कुण करके दिए है कंफ्यूज है इसको कोण हमहें करता将 गया है जीब और कार के लिए करती है आता करता है बोला है टेक्टर की बात कर रहा है तथा जीब कार तथा जीब मिलकर अवस्द गती कितनी है हल करते हैं इसे देखिए तो देखिए क्वेस्चन में क्या बोल रहा है जीव और टेक्टर की गतियों का अनुपात किता है कार 3 अनुपात 5 अनुपात 2 ये रेसो दिया है तो देखी फिर बोल रहा है जीव की गति टेक्टर की गति का 250 प्रतिसत है वो तो हाई दिख रहा है हमें जो 12 गंटे में 360 किलोमीटर दूरी तै करता है अनिकी टेक्टर जो है बारा घंटे में 360 किलोमेटर दूरी करता है तो देखिए टाइम किता है बारा है डिस्टेंस किता है दूरी 360 है तो कमी किस बात कि दूरी है टाइम है तो इस्पीट की कमी है चारवरा बर दूरी बटे समय होता है कर दो के स्टीज़ साथ हुआully, कित्ता निकल गया। तीस आ गई। इस्पिट किती आ गई। धिक्टर की स्पिट 30 आ गई। देखिए, टेक्टर की स्पीट किती निकली, 30 निकल गई, टेक्टर की स्पीट किती निकल गई, 30 निकल गई, जो 30 है, 30 दो का किते गुना है, 30 दो का किते गुना है, 15 गुना है, यह देखिए, पंद्रा दुनी तिस पंद्रा गुना है तो पाज भी पंद्रा गुना होगा कार की गती भी पंद्रा गुनी होगी देखिए तो पंद्रा गुडी तो पाज कित्ता हो जाता है 75 हो जाता है और पंद्रा तिया 45 हो गया यह देखिए यह क्या निकल गई कार की स्पीड निकल गई ये जीब की स्पीड निकल गई ये टेक्टर की स्पीड निकल गई अब हमें बोल रहा है कार तथा जीब मिलकर अवसद गती किती है कार तथा जीब देखिए ये कार और ये जीब अवसद गती बोल रहा है इसलिए दोनों को जोड़ देते हैं 45 और 75 गित्ता हो गया 120 हो गया अवसद गती तो 2 से भाग दे देते हैं 2 इचिंग 12 और एच 0 60 किलोमीटर प्रति घंटा प्रति घंटा अवसद नमबर के आ जाएगा ए आ जाएगा अगले कोश्चन पर चलते हैं देखिए एक मालगाडी दिल्ली से मुंबई के लिए 40 किलोमीटर प्रति घंटा की अवसद चाल से रवान होती है इसके 2 घंटे बाद इसके 2 घंटे बाद एक एकस्प्रेस गाड़ प्रति घंटा की अवसद चाल से रवान चलकर पहले रवाना हुई मालगाडी के समांतर पत पर रवाना होती है दिल्ली से किस दूरी पर एक्सप्रेस गाड़ी मालगाडी से जा मिलेगी तो देखी क्वेस्चन बोल रहा है एक मालगाडी एक मालगाडी जो पहली मालगाडी 40 किलोमेटर पति गंटा की रफ्तार से दिल्ली से मुंबाई के लिए रवाना होती है तो दो घंटे बाद एक्सप्रेस गाड़ी यानि कि पहले जो मालगाडी है 40 किलोमेटर एक घंटे में चल रही है तो दो घंटे बाद क्या हो रही है एक्सप्रेस गाड़ी तो दो घंटे तकी किती दुरी ताय कर लेगी 80 किलो मीटर ताय कर लेगी दो घंटे बाद एक EXPRESS गाड़ी दिली से दिली से मुंबाई के लिए 60 किलो मेटर प्रति घंटा की चाल से चल कर पहले रवाना हुई मालगाडी के समांतर पतपर रवाना होती है तो देखिए जो है दूसरी एक्सप्रेस गाड़ी 60 किलो मीटर प्रति गंटा की रफ्ता चलती है तो ये दोनों माल गाड़ी और एक्सप्रेस एक दूसरे से कम मिलेंगे ये ग्याद करना है हमें थ्वाल करते हैं इसे तो देखिए ये हो गई दिली और ये हो गई मुंबई दिली से मुंबई के लिए एक माल गाड़ी माल गाड़ी 40 किलोमेटर पति गंता की रफ्तार से रवाना होती है जो है 40 किलोमेटर इसकी स्पीरिट 40 किलोमेटर स्पीरिट है तो दो घंटे बाद एक स्प्रेस गाड़ी रवाना हो रही है तो ये जो है दो घंटे में कित्ती दूरीताय कर लेगी 80 किलोमेटर यहां तक पह प्रति घृंटा, 60 km प्रति घंटा की चाल से रवान होती है, तो वे दोनों आपसमें कम मिलेगी ये ग्याद करना है, तो धल करते हैं, देखिए, तो देखिए, एक्सप्रेस की गाड़ी की चाल किती है, 60 km प्रति घंटा, और जो माल गाड़ी है, उसकी चाल किती है, 40 km पति घंटा तो देखिए इन दोनों घटा देएगे क्यों घटाएगे क्योंकि 7 एक चाल दोनों एक ही दिसा में चल रही है 7 एक चाल में घटाया जाता है और निर्पेक चाल यदि वे एक दूसरे के विपरी चलती है तो जोड़ा जाता तो घटा देएगे तो क्या आजाएगा इन दोने के बिच कर डिस्टेंस किता आजाएगा 20 आजाएगा तो देखिए 7 एक चाल किती निकल गए 20 km पति घंटा और दूरी का में क्या दिए दूरी देखिए 80 km आगई 2 घंटे में 80 km ताय कर रही है मालगाड़ी तो दूरी किती हो गई 80 km हो गई दूरी हो गई 80 km दूरी है स्पीड है देखिए यह स्पीड है दूरी है इस्पीड है तो कमी किस बात किये टाइम किये तो देखिए टाइम बराबर क्या होता है distance upon speed तो distance किती है 80 बटे इस्पीड किती है 20 की 20 चोके 80 तो time क्या निकल गया 4 घंटे निकल गया 4 घंटे time निकल गया इससे यह पता चलता है हमें कि जो express गाड़ी है मालगाडी को 4 घंटे में पकड़ेगी 4 घंटे में पकड़ेगी और हमसे क्या पूछा है हम से पुछा एक्सप्रेस गाड़ी और माल गाड़ी दिल्ली से किस दूरी पर मिलेगी किस दूरी निकालना है हमें तो देखिए दूरी बराबर क्या होता है दूरी बराबर क्या होता है स्पीड स्पीड गुडित टाइम तो देखिए इस्पीड किती है, एकस्परेस की? एकस्परेस की स्पीड है 60 किलोमिटर पती घảoटा तो इस्पीड किती आ जाज़ाएगी 6 और टाइम आ जाएगा 5घाणटा तो देखिए 60 गुडी चार कर देता है तो डिस्टेंस किती है आ जाएगी साथ गुड़ी चारी हो जाता है दो सव चालीस किलो मीटर दिल्ली से दो सव चालीस किलो मीटर बाद जो है एक्सप्रेस गाड़ी माल गाड़ी को पकड़ेगी आप्सन नमबर भी आ जाएगा इसका अंसर अगरे कॉस्चन पर चलते हैं एक कार सहर य से सहर जेट की दूरी 60 किलो मीटर पति गंटा की गती से तता सहर जेट से वाई की दूरी 65 किलो मीटर पति गंटा की गती से तै करती है और आती कित्ती है जेट से वाई आती 65 किलो मीटर पति गंटा की चाल से तो आती 65 किलो मीटर पति गंटा की चाल से तो आती 65 गति कैसे करेंगे तो देखे आुसद गति का कैस उत्र होता है 2 x y बटे x dhen y यह आुसद गति का formula होता है, तो देखे value लग देते हैं जो जाता है जाने के समय को हम x माल लेते हैं और आने के समय को y माल लेते हैं तो देखे दो गुडिद 60 की स्पीट से जाता है तो X की जगा 60 आजाएगा और 65 की स्पीट से वापस आता है तो Y की जगा 65 आजाएगा बटे एक धन वाए तो 60 धन 65 तो देखिए आगे हल करते हैं इसे 2 गुडि 60 धन 65 बटे 60 और 65 किता हो गया ये हो गए 125 तो देखिए 5 दूनी दस और 25 5 एकम 5 पाच दूनी दस 5 आम 25 5 एकम 5 पाच तिया 15 क्या बच गया देखिए 13 गुडित 12 गुडित 2 किता हो गया 315 हो गया 312 312 बटे 5 ये 5 से किते बार कर जाएगा 62 जटम रू 4 बार कर जाता है 62.4 बार तो उसद गती किती निकल गए 62.4 किलो मीटर प्रती घंटा अप्सन नमबर भी आ गया अगले क्वेश्चन पर चलते हैं तो देखिए एक वेक्ती एक खड़ी हुई बस को 18 सेकेंड में पार कर सकता है यही बस 4 सेकेंड में एक खंबा पार करती है बस तथा उस वेक्ती की गती का अनुपात है जो देखिए क्वेश्चन को समझते है जो बस है जो खड़ी हुई बस 18 सेकेंड में पार करती है एक वेक्ती जो है बस को 18 सेकेंड में पार करता है यही बस 4 सेकेंड में खंबे को पार करती है तो उस वेक्ती की गती बस और वेक्ती की गती का अनुपात क्या है ये ग्यात करना है हमें व्यक्ति की गति और बस का रेसो पता करना है हल करते हैं तो देखिए दोस्तो ये कोई बस हो गई ये बस हो गई इसकी जो है दूरी बस की लंबाई किती हो गई दूरी एक माल लेते हैं इसे तो कोई व्यक्ति जो है एक खड़ी हुई बस को अठ्रा सेकेंड आ गया और दूरी कित्ती है एक आ गई तो देखिए चाल बराबर क्या होता है दूरी बटे समय दूरी एक है समय अठ्रा सेकेंड है तो देखिए चाल बराबर स्पीड बराबर दूरी बटे समय तो मान रख देते हैं तो क्या आ जाएगा दोस्तों एक बटे दूरी एक है देखिए और टाइम अठ्रा है तो अठ्रा आ जाएगा बराबर फिर आगे क्वेश्चन में बोल रहा है यही बस चार सेकेंड में एक खंबा पार करती है तो बस क क्या है चार सेकेंड में खंबा पार कर रही है टाइम किता आ गया फिर चार सेकेंड आ गया टाइम और देखिए बस की लंबा दूरी तो एक है यहां से यहां तक की दूरी किती है एक मान ही हमने तो देखिए फिर स्पीड क्या निकल जाएगी स्पीड निकल जाएगी दू पूरी एक है और समय 4 सेखेंड है एक बटे 4 हो गया तो देखिए दो दूनी 4 और दूनी 18 आगे देखिए क्या बज गया एक बटे 9 बराबर एक बटे 2 तो इसका इसदर गुड़ा कर दीजी इसका इदर गुड़ा कर दीजी दो तो देखिए दो बराबर क्या आगया नव आगया तो यहाँ पर देखिए बस की जो वेल्यू है कित्ती हो गई दो हो गई और वेक्ति की वेल्यू है नव हो गई तो देखिए बस की वेल्यू दो है और वेक्ति की वेल्यू कित्ती है नव हो गई तो इनका देखिए निकल जाएगा अगला क्वेशन देखिए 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 से 500 किलोमीटर की दूरी पर है एक रेल गाड़ी प्राता आठ बजे ए से बी की ओर 70 किलोमीटर पती घंटा की गती से चलती है दोनों गाड़ियां आपस में कब मिलेगी एगात करना है तो देखे कोश्चन समझते है ए और बी दो सहर ए से बी के बीच की दूरी किती है 500 किलोम की गतीच की चलती है और यह 10 बजए एक अन्य रेल गाड़ी तो देखे पहले तो यह जो है ए से हरो गया यह बी से हरो गया इसके बीच की दूरी किती है 500 किलोमीटर 300 किलोमीटर दूरी है तो यह जो है 8 बज़े चालू होती है 8 बज़े चालू होती है जो पहली रेल गाड़ी 8 बज़े चालू होती है किते की स्पीट से 70 की स्पीट से चालू होती है 70 की स्पीट से चलती है और फिर दूसरी गाड़ी किते बज़े चालू होती है 10 बज़े चालू होती है कि मैं दस को यहां लिख देता हूं कि दस बचे चालू होती है तो देखिए आठ और दस के बीच किते का गेफ है दो का याने कि दो घंटे बात चालू होती है तो दो घंटे में पहली वाली रेलगाडी सत्तर की स्पीड से किती दूरी तै कर लेगी 500 में से जादूनी 14 140 हो गया 140 किलोमीटर तै कर लेगी 500 में से 100 तो बचेगी किती 500 में से 140 को घंटा दीजिए तो बच जाती किती 360 किलोमीटर दूरी बच जाती है और फिर बोल रहा है बी ए की और 110 किलोमीटर पती घंटा की गती से चलती है तो दोनों गाड़ियां आपस में कब मिलेगी ये ग्याद करना है में आपस में कब मिलेगी ग्याद करना है तो हल करते हैं देखिए तो देखिए टोटल दूरी किती हो गए 500 किलो मीटर दूरी है पाहली रेल गाड़ी 8 बज़े चालू होती है दूसरी 10 बज़े चालू होती है आठ और 10 के बिच किते का गेप बर रहा है दो घंटे में ये पाहली वाली रेल गाड़ी जो 70-20 पिट से चलती है सत्तर की स्पिट से तो दो घंटे में किती दूरी चाहिए कर लेगी 140 किलो मीटर अब देखिए 500 में से 140 गए किते बचे 360 बच जाते हैं 360 किलो मीटर दूरी सेज बचिए 360 किलो मीटर दूरी सेज बच गई है तो देखिए फिर बोल रहा है आगे क्वेश्चन पहली वाली 110 की स्पीड से चल रही है तो देखिए यह क्या है निर्पेक्च चाले एक दूसरे की विपरीत है इसलिए जुड़ेंगी और यह सापेक्च होती तो घटती तो 70 और 110 किते हो गए साथ्र और 110 किते हो गए 180 हो गए 180 हो जाता है तो यहां पर देखिए यह होगोई स्पीड तो देखिए हमसे बोल रहा है दोनों गाड़िया आपस में कम मिलेगी देखिए यह होगोई डिस्टेंस बची इतीस तो बची इती तो दो घंटे पहले इसने पहली वाली रेल कर लिए तो इत्ती बची 360 बची इस्पीड 180 है दूरी एक 360 है कमी किस बात किये टाइम किये कि टाइम बराबर क्या होता है दूरी बटे तो दूरी देखिए दूरी किती है 360 बटे चाल चाल इस्पीड किती है 180 तो देखिए यह जो 180 से किते बार कटेगा दो बार कट जाएगा यानिकि दो घंटे अब देखिए वह बोल रहा है दोनों गाड़ी आपस में किते समय मिलेगी समय दिया है तो देखिए 10 बजे चालू हो रही थी पहले वाली तो 8 बजे चालू हो देखिए और यह जोड़ लीजिए किते हो गएं बारा यहाए बजे मिलेगी बारा बजे मिलेगी दो पहर में ऑप reacting नमबर भी तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही आगे के questions अगले पार्ट में करेंगे time and distance का part 3 जल्दी upload होगा तो जब तक के लिए channel को subscribe कर दीजिए subscribe कर दीजिए like कर दीजिए share कर दीजिए और comment करके बताईए video कैसा लगा साथ ही इस bell के icon को दबा दीजिए इससे क्या होगा हमारे videos के notification आप तक पहुंचते रहेंगे